Hello everyone, I welcome you all to Let's Crack UPSC CSE. So in this session we will discuss about Houbara bustards के बारे में। ये बर्ड्स हैं। सो, जो Saudi Prince हैं उनको Pakistan ने अलाउ किया है कि वो आकर इन बर्ड्स का Hunt कर सकें, ये अलाउ किया गया। तो ये क्यों अलाउ किया गया वो भी हम लोग डिस्कस करेंगे and we will also discuss about this bird. So Houbara bustard की जब हम बात करते हैं तो इसे, इसका जो साइंटिफिक नेम है वो है क्लेमाइडोटिस अंडुलाटा, ठीक है। इसका जो साइंटिफिक नेम है वो आपको ध्यान में रखना है। और इसे कहा भी जाता है अफ्रीकन हाउबारा। अफ्रीकन हाउबारा शब्द भी इसके लिए इस्तेमाल किया जाता है because ये लार्ज बस्टर्ड नेटिव है to North Africa and south western Asia में ये आपकी इन जनरल पाई जाती है। इवन सेंट्रल एशिया से ये विंटर्स के टाइम पे uh, Pakistan माइग्रेट होकर जाती है। दूसरा जो आपको पॉइंट याद रखना है कि आईयूसीएन की जो रेड लिस्ट है, आईयूसीएन की जो रेड लिस्ट है तो सिंस 2014, 2014 से आईयूसीएन की रेड लिस्ट में इसे वनरेबल कैटेगरी के अंदर रखा गया। तो धीरे धीरे अगर इसका हैबिटेट का डिस्ट्रक्शन होगा, अगर इसकी हंटिंग बहुत अधिक किया, किया जाए तो जो ये हाउबारा बस्टर्ड है ये धीरे धीरे एंडेंजर्ड कैटेगरी में भी जा सकती है। एक और फैक्ट आपको याद रखना है कि जो यूरोपियन पॉपुलेशन है, यूरोप में भी ये हाउबारा बस्टर्ड पाई जाती है और यहाँ पे एक कैनेरी आइलैंड है, कैनेरी आइलैंड है, वहीं पर ये पाई जाती है। तो ये भी प्रीलिम्स के लिए आ, जो है इंक्लूडेड है, प्रीलिम्स के लिए ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो 2014 में इसे वनरेबल में रखा गया, फिर इसे 2015 में नियर थ्रेटेंड की कैटेगरी में भी इसे रखा गया है, नियर थ्रेटेंड की कैटेगरी में भी इसको रखा गया है, ये आपको ध्यान में रखना है। दूसरा इसका जो हैबिटेट है, अगर आप नॉर्थ अमेरिका अफ्रीका की बात करो, नॉर्थ अफ्रीका में इसका जो हैबिटेट है वो है नाइल रिवर के अराउंड, जो नाइल रिवर के वेस्ट का जो रीजन है वहाँ पे इसका हैबिटेट है। तो ये भी आपको याद रखना, नाइल के वेस्ट में इसका हैबिटेट है। मेनली जो वेस्टर्न पार्ट है सहारा डेजर्ट रीजन का, जैसे मॉरिटेनिया, मोरक्को, अल्जीरिया, तुनिशिया जैसे जो देश हैं, इजिप्ट, वहाँ पे ये आपकी पाई जाती है। दूसरा ये है कि पुराने समय में कहा जाता है कि सूडान जैसे जो एरिया है वहाँ भी ये पाई जाती है और कई सारे छोटे छोटे जो आइलैंड है जैसे कैनेरी आइलैंड और इन इन एरियाज़ में भी ये आपकी पाई जाती है। तो ये कुछ बेसिक फैक्ट्स हैं हाउबारा बस्टर्ड के जो आपको जानना चाहिए। अब जो पॉइंट आपका आता है कि Saudi जो Prince हैं, Saudi Prince को क्यों अलाउ किया गया है Pakistan में हाउबारा बस्टर्ड नाम की इस बर्ड को Hunt करने के लिए, तो इस पर हम लोग डिस्कशन करेंगे और सर्टेन जो फैक्ट्स है वो भी हम लोग जानेंगे। So this session is presented by me, my name is Saurabh Pandey. अगर आप आईएएस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो Unacademy में आप मुझसे जुड़ सकते हैं, इंडिया के टॉप 80 प्लस educator से जुड़ सकते हैं। करंट अफेयर्स के मेरे कई सारे कोर्सेस आपके चलते हैं तो वो भी आपको कर सकते हैं, तो आपको फिर करंट अफेयर्स के लिए और कुछ नहीं करना पड़ेगा, जितने भी सोर्सेस है सारे कवर होते हैं। एग्रीकल्चर ऑप्शनल का भी जो बैच है नया वो शुरू होने जा रहा है। Again this optional is presented by me. So जुड़ने के लिए आपको करना क्या है, unacademy कॉम या Unacademy Learning App आपको डाउनलोड करना है। कोड याद रखना है, SPLIVE कोड आपको इस्तेमाल करना है। कोड इस्तेमाल करोगे amount will reduce by ten percent. आप आइकॉनिक Subscription ले सकते हैं जिसमें आपको मेंटर असाइन होते हैं जीएस के लिए, जनरल स्टडीज़ के लिए। ऑप्शनल का भी जो Subscription है वो आप सेपरेटली ले सकते हैं। जीएस और ऑप्शनल का कंबाइंड Subscription आप ले सकते हैं, तो आपका जीएस ऑप्शनल दोनों कवर हो जाएगा और एक प्लान्ड प्रिपरेशन 2021-22 के लिए आप कर सकते हैं। अब अगर बात की जाए कि ये टॉपिक न्यूज़ में क्यों है, Houbra Bustard से रिलेटेड ये टॉपिक न्यूज़ में क्यों है, क्योंकि Pakistan ने स्पेशल परमिट इशू किया है Saudi crown prince Mohammed bin Salman को और दूसरे जो मेंबर्स हैं रॉयल फैमिली के, उनको अलाउ किया है कि वो जो internationally protected Houbara bustard bird है उसको, उसका वो Hunt कर सकते हैं ड्यूरिंग विंटर्स। जैसे ये जो समय चल रहा है इस समय ये बर्ड आपकी सेंट्रल एशियन रीजन से आती है। सो, अभी ये जो Saudi Prince हैं और उनके जो भी फैमिली मेम्बर्स हैं वो आकर इस बर्ड की हंटिंग कर सकते हैं। सो, ये पिक्चर में भी देखोगे ये बर्ड है आपकी। Hunter had been allocated certain hunting areas. कुछ एरियाज़ हैं जो कि बलूचिस्तान और पंजाब है, वहाँ पे कुछ एरियाज़ हैं उनको कन्फाइन किया गया कि इन्हीं एरियाज़ में आपको आकर हंटिंग करनी है, ठीक है। तो ये एक अलाउ किया गया। Houbra Bustard के बारे में अगर डिस्कस किया जाए तो ये मेनली सेंट्रल एशियन रीजन के कोल्डर एरिया में ये पाई जाती है और भी कई सारे एरियाज़ में मैंने आपको बताया है कि नाइल रिवर के वेस्टर्न रीजन पे ये पाई जाती है, सूडान में पहले पाई जाती थी, कैनेरी आइलैंड मैंने आपको बताया, मॉरिटेनिया जैसा जो वहाँ का इलाका है, मोरक्को, मॉरिटेनिया, इन सब एरियाज़ में ये बर्ड आपकी पाई जाती है। सो बहुत सारी जगहों पे ये बर्ड आपको मिलती है और इस बर्ड के भी थोड़े थोड़े लोकलाइज्ड फीचर्स भी डिफरेंट डिफरेंट एरियाज़ में आपको देखने को मिलते हैं। सो हर साल ये माइग्रेट करती है, जैसे जो सेंट्रल एशियन रीजन है वहाँ से ये माइग्रेट करके और दूसरे जो ठंडे इलाके हैं वहाँ से ये माइग्रेट करके वार्मर एनवायरनमेंट, ऐसी जगहों पे जहाँ टेम्परेचर कंपैरेटिवली ज़्यादा हो जैसे Pakistan में, वहाँ पे ये माइग्रेट करके आती है। Arab hunters are specially invited by Pakistan government to hunt them. जो Arab हंटर्स है मेनली जो वेस्ट एशियन देश हैं वहाँ के जो बड़े बड़े रॉयल फैमिली से जो बिलोंग करते हैं, तो उनको Pakistan सरकार बुलाती है कि आप आइए और यहाँ पे इनको Hunt करिए। तो ये अगर आप पिक्चर देखो तो इनकी हंटिंग की जाती है इस तरीके से। लिमिटेशंस ज़रूर से रखी जाती है कि आप इनसे ज़्यादा आप हंटिंग ना करो, लेकिन फिर भी उस लिमिटेशन को कोई फॉलो तो करता नहीं है। बट अगर आप पिक्चर देखो तो इस तरीके से इस बर्ड की हंटिंग लगातार आपकी हो रही है और जो नंबर्स हैं इस, इसके नंबर्स भी धीरे धीरे रिड्यूस आपके होंगे। सो इसके नंबर्स लगातार आपके कम भी हो रहे हैं। Houbara is not only protected under various international nature conservation जो ट्रीटीज़ हैं, इंटरनेशनल लेवल पे बहुत सारी जो ट्रीटीज़ हैं उसके अकॉर्डिंग हौबारा जो बस्टर्ड रिवर उसको जो बर्ड है।
Houbra Bustard जो बर्ड है उसको प्रोटेक्ट किया जा रहा है। साथ में कई सारे local wild life protection laws, मतलब विद इन Pakistan भी कई ऐसे लॉज हैं जो कि उस बर्ड को प्रोटेक्ट करते हैं। तो पाकिस्तानीज़ की अगर बात की जाए, जो पाकिस्तानीज़ हैं, they are not allowed to hunt the bird. The government invites Arab royals, मतलब अगर कोई पाकिस्तानी पर्सन है, अगर वो Hunt करता है तो वो अलाउड नहीं है, बट Arab पीपल को इन्वाइट आपका किया जाता है कि आप आओ और इस बर्ड की आप हंटिंग कर सकते हैं। Arab जो Princes हैं and their wealthy friends like to hunt Houbara bustards sports के रूप में भी, मतलब एक उनका एक आप कह सकते हो स्पोर्ट्स के रूप में भी वो खेल कूद के रूप में देखते हैं। और इसका जो मीट है उसको एफ्रोडिसियक भी कंसिडर किया जाता है, मतलब जो एक सेक्सुअल एस्पेक्ट है उससे रिलेटेड भी इसको रखा जाता है कि इसका मीट खाएंगे तो वो काफ़ी उनका इम्प्रूवमेंट होगा। तो ये इस वजह से भी इस बर्ड का हंटिंग की जाती है। So birds migrate in thousands from Central Asia to Pakistan every winter. और इस वजह से क्या है कि जैसे सेंट्रल एशिया से Pakistan, जो कि Pakistan में कंपेरेटिवली जो टेम्परेचर है वो वार्मर है, टेम्परेचर आपका कंपेरेटिवली हायर है। सो Arab जो वर्ल्ड है, जैसे अभी Saudi Prince आपके आ रहे हैं, उनके फैमिली से कहीं आएंगे, वहाँ पे आएंगे, वो कहीं रुकेंगे, फिर पाकिस्तानी जो लोग होंगे, हो सकता है वहाँ के जो प्राइम मिनिस्टर हों वो जाएं, या आर्मी आर्मी पर्सनल्स हैं जो उनके आर्मी चीफ है वो जाएं, बात करें। तो एक सॉफ्ट डिप्लोमेसी का एक एक मौका भी मिल जाता है कि बातचीत किया जाए देशों के बीच में, जो भी एक टेंशन उसको दूर किया जाए। तो Pakistan Saudia Arabia के बीच में भी कई प्रकार के टेंशन भी देखने को मिला, तो उस टेंशन को दूर करने का भी प्रयास आपका किया जाएगा। तो इस बर्ड्स के बेसिस पर एक ये सॉफ्ट डिप्लोमेसी आपकी की जा सकती है। सो, क्योंकि हंटिंग बैन ऑलरेडी है, लेकिन इसके बावजूद भी अगर देखा जाए तो लगभग 25 से 35 स्पेशल परमिट हर साल दिए जाते हैं। जो वेल्दी शेख हैं, बड़े बड़े जो Arab वर्ल्ड से जो बड़े बड़े लोग हैं, उनको अलाउ किया जाता है। ये जो हंटिंग है इसको बहुत ही सिक्रेटिव रूप में रखा जाता है, ऑल्दो ये कंट्रोवर्शियल है, लेकिन फिर भी इसको अलाउ किया जाता है। कहा जाता है कि आप सौ बर्ड्स ज़्यादा से ज़्यादा मार सकते हो, लेकिन लोग ज़्यादा से ज़्यादा और बर्ड्स जो है वो मारना चाहेंगे, और ये कोटा कभी भी आ, मतलब इसको अवॉइड नहीं किया जाता है। तो इस वजह से Pakistan में इन बर्ड्स के जो नंबर हैं वो काफ़ी कम होते चले जाएंगे। और ओवरऑल क्या है कि फिर दोबारा से बर्ड्स Pakistan माइग्रेट करके आई, दोबारा से तो वो जा नहीं पाएंगे क्योंकि सारी बर्ड्स आपकी मार दी गई हैं। तो इससे धीरे धीरे इन बर्ड्स की पॉपुलेशन भी काफ़ी हद तक कम होगी। सो इस session में इतना ही। I hope ये session आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। I request you all कि लाइक ज़रूर करें, शेयर ज़रूर करें। Unacademy से जुड़ने के लिए you can use this code that is SPLIVE. Thank you everyone and let's crack it.